नौन है रेखा देवी, खगरिया जिला को रहने वाले हैं, मैं हमको एक साल से सुगर था, तो कोई आदमी बताया कि जाईए, भागरपुर में डाक्टर है, एक किराई, तो ही आएं, तो दवाय दिये, डाक्टर साहिब, तो आर्थ दिन में ठीक होने लए, अंग्रिया जी द दवाय चल रहा है, तीन में डवाय खाएं, और कोई दिकत परेशानी नहीं है, आप दवाय नहीं खाते हैं, सब चीज खाने का बाद अभी रिपोर्ट ठीक है, सब चीज खाते हैं, खाना जो होता है, फल, फुरूट, दाल, चावल, सब खाते हैं, अभी ठीक हैं, अब खाते हैं, दवाय बंद हैं. परियास के बहुत से अग्रेजी दवाय खाई, इसका कोई दूसरा विकल्ब ही नहीं है, जिसको डियाविटीज हुआ है, उसको छुटा ही नहीं है, ऐसा परिथोलोजी में कहा भी, मैं इसके पीसा में चिंतित था, तीसी बीच में मेरे मीत्र नरेदर जी से भेट वी, उस मेरा ट्रीटमेंट, अच्छा रहा, डॉक्टर एके राय के अनुसा हूँ, उसके सभी खानपॉंड को पालन करते वे, मैंने दवाय डियाविटीज कमता चला गया, तो मुझे विश्वास वाकि डियाविटीज समाप्त हो जाए, उसके बाद खानपॉंड में जैसा अस्व में के दरौन मीठा सेवन करने का आलो, रजगुल्ला अने बुनियों मीठा समंग खाने का बोला, और मैंने किया, लेकिन डियाविटीज से कोई परवाद नहीं पड़ा, घरता ही चला गया, मुझे विश्वास का हुआ कि डियाविटीज छूट जाए, लेकिन कुछ लोग में खाया रजगुल्ला पेरा, जू भी मिठा का सम्मंता सब खाया और डियाविटीज चेक करा, डियाविटीज घटके 110 हो गया, तो मैं पूर्टा संतुष्ट हो गया कि डियाविटीज अब नहीं हो, या इससे मैं बहुत संतुष्ट हूँ, हागे मैं सभी यह के रायदवारा किया गया ट्रिटमेंट, बिल्कुल सत्य कोई जूटा नहीं है, किसी तरह की इसमें छलकप्ती नहीं है, अच्छी किसी तरह की पड़ेसानी मुझे नहीं है, सरीन में खुरती है, वेट भी सही है, इसलिए डियाविटीज मेरा सही है, और मैं इस दावा 60 ला कि तरह राल कि कि अटना तयदा लेक, तरह की वेज़ेसा नहीं है, वेजवारा कि उłक дор के लाव भी तरह कि अशफ जगे सेसानी मुझे के घ.